शिक्षा चिकित्सा भरपुर रोजगार है उज्वल भविश का यही तुमूल आधार है विकास हो रहा है उद्धान हो रहा है प्रगती का द्वार खुला है तशातिशा भी बदल रहा है विकास की ने गाता लिख रहा है जारखन हमारा जारखन उभरता जारखन नमस्कार जोहार उभरता जारखन का रिक्रम में आप सभी का स्वागत है मैं हू नमीता जारखन का विकास हमारा सम्मान गर्ब से कराएंगे हम जारखन की पहचान आज के अंक में हम बाते करेंगे जड़ी बूटियों का संरक्षन और सन्वर्धन कर रहा है जारखन और शद्ध्याले आप सभी को पता ही होगा कि जारखन की जड़ी बूटियों में महत्तवपुन जड़ी बूटियां मिलती है जिससे गंभीर और खतरनाक बिमारियों का सफल इलाज किया जा सकता है इनी बातों को ध्यान में रखते वे जारखन और शद्ध्याले कारी कर रहा है तो चलिए बिना देर के देखते हैं कि आखिर जड़ी बूटियों का संरक्षन और संवर्धन कैसे किया जा रहा है और इसका कैसे लाब मिल रहा है अपना जारखन प्रदेश घने जंगलों का प्रदेश रहा है यहां के इन जंगलों में ऐसी कई जड़ी बूटियां पाए जाती हैं जिससे ला इलाज बिमारियां भी ठीक हो जाती हैं इन जड़ी बूटियों से पुराने जमाने में कई बिमारियां ठीक की जाती थी एलोपैत के आगमन से लोग इन जड़ी बूटियों के गुण भूलते चले गए आज जब लोगों ने फिर से जड़ी बूटियों का महतो समझना शुरू किया है तो उन लोगों ने अपनी बिमारी का इलाज प्राकृतिक जड़ी बूटियों या योग कहें कि आयुरवेद में ढूनना शुरू कर दिया है यही वज़ा है कि आज कई लोग यहां पाई जाने वाली जड़ी बूटियों का संगरक्षन एवं संवर्धन करने में लग गए हैं लोहरदग्गा के शहनवाद भी उन्हीं में से एक हैं उन्होंने इसके लिए ना सिर्फ लोहरदग्गा में बलकि रांची और दिल्नी में भी आयुरवेद आधारी तौशेदाले खोल रखा है जहां इन जड़ी बूटियों से दवाईयां बनाई जाती हैं समय के अनुसार हर चीज में बदलावाता है आज हर लोग बैक तरफ जा रहा है आप बहुत सुने होंगे कि लोग पीछे अब मिट्टी के बरतन को यूज़ करना शुरू कर दिये हैं तामरपात्र का यूज़ करना शुरू कर दिये हैं और लोगों को ये पता हो गया कि आज जो है डॉक्टर दांत का बहुत जादा बैठने लगे हैं वो बरश के चलते या पेश्ट के चलते जो हमारे जिन्दगी में बहुत तरह के केमिकल घुस गया है अब लोगों को एवेर्नेस करने के जोड़त नहीं है लोग हर लोग आप करना शुरू कर दिये हैं कि जो अंग्रेज लोग पचास वर्ष पहले अंग्रेजी दवाई या केमिकल या ऐसी चीजों के निर्मान कर चुके थे उन लोग भी पता था कि आने वाला पचास वर्ष बाद इसका क्या साइड इफेक्ट होगा और आज लगभग लोग जान ग पड़ी बूटियां या जो पेड़ पौधे उपलब्ध करा हैं वो आपके अनुकूल ही होता है और जैसे मान के चलिए एक्जांपल के तोर पर विने जी हम देखेंगी कि एक पौधा होता है चोटा से एलेवरा उस एलेवरा राजिस्थान के एलेवरा और जहरकंड पौधान तक जानते हैं या उसका चर्चा है हम एक जड़ी का बारे में बतला रहे हैं अगर इन चीजों को आप पूरा समझेंगे तो अलग-अलग जगह का क्लाइमेट के अनुसार अलग-अलग जड़ी बूटिया का गुन उसमें खुद बखुद आ जाता है और परकृत हैं एक ओ क्या बलते हैं डिस्कॉबर का विश्य है हम अपने माध्यम से और हमारे एक सर हैं अंकीत कुमार पांडे सर हैं जो डेली में हैं और उनके माध्यम से हम लोग मिल करके एक ऐसा नयाब सिस्टम खड़ा कर चुके कि जहां पर भी जड़ी बूटियां जो हमारे पहुचाने की कोशिस कर रहे हैं यह उशधाल है शहनवाज ने अकेले नहीं खोला है बलकि इसमें उन्होंने अंकित कुमार पांडे का भी सहारा लिया है यह दोनों मिलकर आज ऐसी जड़ी बूटियां जो मनिश्य को स्वस्त रख सके उसे लोगों तक पहुचाने का प्र उन से मुलकात हुई और जब मेरा विचारों को देखे और वो मेरे एक तरह से अभी जुनियर सैंटिस्ट भी है सलाकार भी है इसका मिडियां भी आ चुका है पेपर में चप चुका है तो जब उन से मेरी बात चित हुई तो हम लोग एक बनाए यूनिट एक लोःदगा य चुरू किये हैं लेकि मेरा में यूनिट डेहली और रोडगा ही है सबसे पहले यह आपका कोश्चन बहुत बढ़िया है अगर दर्शक इसको समझेंगे तो शायद हम उनको लाब दे पाएंगे जड़ी बुटी के माने होता है वैसी चीजों को हम लोग ज्यादा फोकस करत होता है सुगरत अपरेशन होता है नहीं बीपी का नहीं मैगरेन का नहीं थाइरेट का नहीं जुटी का नहीं जिसका अपरेशन नहीं होता है उसमें समवत्ता लोग मजबूर हो जाते हैं पूरी जिंदिगी दवा खाने लिए और एक दवाई से तो शुरू होती है बीमार या और पैदा हो जाती है दवाईया का संख्या भी बढ़ जाता है तो हम लोग कोशिस करते हैं को उनको ऐसा डाइट पलान दे ऐसे खान पान रहन शान वाता वरन को उनके अंदर में बदलावना है उनको ट्रेनिंग दे के समझा के बैठा के और फिर कुछ जड़ी बूटिय करना संभाव नहीं है और वे जिन्दी भर दवा खाने को मजबूर है ऐसे मरीजों को शेहनवाज और उनकी टीम डाइट प्लान देती है उनके रहन सहन तथा वाता वरन में बदलाव की कोशिश करती है और फिर जड़ी बूटियों के मांधियम से बीमारी का जड़ से इला पर ऐसे पपीता भी है ऐसे आपका कठल भी है ऐसे करंच का पेड़ भी है बहुत ऐसा चीज है जो हमारे पास है तो मान के चलिए हरा बहरा आउला ये तीन क्रीफला के नाम से जाना जाता है अगर इसको रोजाना आप सेवन करना सुरू कर दें नेचरली डायरेक्ट जञती है कोस्टी पेसल जिसको हम लोग कपजियत भोलते हैं उससे हमारे बलट सर्कुलेशन को मदद मिलेगा और अपके बोड़ी में विटामिन सी मिल जाएगा और लैक और भीटामिन सी के चलते जो भी विमानिया जनित होती है आपको नहीं होगी ये चीजे हैं और अग एक आप बोलेंगे जड़ी बूटियों का बात, तो हमारा पूरा का पूरा जार्खन जड़ी बूटियों से भरा पड़ा है. अगर आप बाहर का गोखरू लेते हैं, जिसको हम लोग भूट connection है. शतावर आप अपने हं कर सकते हैं. लेकिन अगर आप खजूर के यूज कर रह लेकिन वो बेरी क्या है? बेरी हम लोग का एक जामून है पता है आज के डेट में हमारा complete हमारे diabetes से लड़ने के लिए जामून का बीच, जामून का चाल, जामून का पत्ता, जामून का जड़ completely वो सारापा, सारापा बोला जाता है जड़ से लेके उसके फुनगी तर या हमारे यहां जो ट्रेइनिंग होता है उसको ट्रेइनिंग ले करके उसका लाब उठाना शुरू करते तो साइध फर्स्ट एडर नहीं बलके आप बड़ी से बड़ी बीमारियों को रोख थाम कर सकते हैं और एक बड़े होस्पीटल में जाने से रोख सकते हैं उसके आपके जंगल में जो जड़ी बूटिया है वो एक मजबूत दिवार बन करके खड़ा हो सकता है बड़े होस्पीटल में जाने से इनके यहां मरीजों की कमी नहीं है इनके यहां मरीज सिर्फ जारखन से नहीं बलकि देश के कोने कोने से आते हैं देखें मेरे पास मरीज का आना लगवग कई एस्टेट से है जैसे जारखन, चर्थिसगड, उरिसा, पशिममंगाल, बिहार और इसके अतिरिक जो नाइवर यानि पुरोसी हमारा राज है उसके अतिरिक लगवग पूरे भारत से लोग संपर कर रहे हैं चुके आज के डेट में ये जो मिडिया का दोर है, मिडिया में जो हमारी चीज़े आती है, मोबाइल से लोग देख रहे हैं आप खाने लगेंगे तो नो डाउट उसका side effect होता है और इसको पूरी दुनिया जानते हैं और डॉक्टर्स भी बताते हैं कि अगर ज्यादा आप दवाई बेधरले यूज करेंगे तो उससे आपको इसका बुरा परभाव देखने को मिलेगा शेहनवास जड़ी बूटियों के महतु को समझते हैं यही वज़ा है कि वो इसके ग्यान को और लोगों को भी बांटते हैं ताकि इस विद्या का और भी प्रसार हो और लोग इससे लाभानवित हो सबसे पहले बात कि अगर आपको एक क्रेटेरिया देते हैं तो बहुत लोगों का पढ़ा लिखा कम है लेकिन उसके अंदर में इसकील होता है उसके अंदर का सीड जो है जो सीड होता है उसको पाचाना जाता है उसको एक फटिलाइजर लेंड चाहिए एक उपजाव जमीन में चाहिए जो इस सीड को बढ़ा कर सके तो हम लोग यह ने देखते हैं कि पढ़ा लिखा कितना है ौ देखते हैं को पढ़ने के-लिए कितना है मैंने ओ पढ़ सकता है कि मेरी चीजों में और इसको कतना स Е बहुत लोग पढ़े लिखे हैं, आप देखेंगे को साइन्स से PG की हुए हैं या बहुत ज़्यादा पढ़े लिखें लेकिन वो हेल्थ को लेकर करके बहुत आवर्नेस नहीं है, बहुत लोग मेट्रीकी पास हैं, लेकिन वो जानना चाहते हैं जड़ी बुटी के बारे में, गाउं-गाउं के लोग बहुत देखते हैं अपने घर में खरन मुसरी जिसको पुछते हैं, पिछते हैं, घिसते हैं और अपने से लगा लिए, खा लिए और कता है रे बाबु बेस होई गलों में, इस टैप से उसको खाने को बाद लगता है, उसको कि अच्छा पैदा कर या, फिर दूसरे को बताता है, समताय जड़ी बूटीयों का इस टा भी यही सो होता है, आप छोटे पैमाने से या छोटे चीजों से शुरू करते हैं, लाब होता है, फिर दूसरे को बतलाते हैं, ऐसी ही करते हैं, मैं तो चला था, जानी भे मन्जिल, अकेले मगर लोग आ होती आता है चाहे हो जिस परकार का काम हो उसमें चैलेंजेज आते हैं और जितना जादा आप बड़ा काम करने लगेंगे चैलेंजेज आना शुरू होगा हां हम एक चीज जरूर बोलेंगे कि हमारा जो भारत वर्ष है इसमें पहुत जादा जड़ी पूटियों का संगम है लेकिन इसी जड़ी पूटि को वीदेशों में शोध होता है और शोध करने वालों को हेल्प भी मिलता है और उनको अलग से फन्डिंग मिलता है और उसी चीज को वो बहुत अच्छा शोध करने बाद हमारी देश में अच्छा मुल्ये लेकर चले जाते हैं बेज करके यह का एक विशे है जो देश का सिस्टम और देश के कानून के हिसाब से जड़ी बुटी पर काम करने वाले लोगों को बहुत सहयोग मिलना चाहिए यह अब तक का मेरा बड़ा फिलिंग है बड़ा महसूस करते हैं इस तरह लोग आप गर चाहें तो आप से जूड़ की सकते हैं जी जुड़ने का पूरा अच्छा और बेहतर परोधान है जो लोग मेरे से बैठेंगे उनका इंट्रेस्ट देखते हैं समझते हैं किसी परकार का कोई उसका देने के कोई पैसा जाते हैं उनको कितना सुल्क अप लेते हैं शुल्क मात्र 700 है वो एक रजिशेशन सुल्क है और उसमें वाइफ अस्मेंट दोनों का है और वन टाइम है मने उसको फिर दुबारा शुल्क लेने का हम लोग नहीं रखें एक बार दिखाने बाद जितना बार आएंगे उसको फिर उतने ही सर्विस मिलेगा जड़ी बूटियों का इंसानी जीवन में बड़ा महत्व है इससे कई बिमारिया प्राक्रितिक रूप से ठीक हो जाती है पुराने जमाने में लोग जड़ी बूटी से ही रोग दूर भगाते थे आज फिर से जब लोगों को इसका महत्व समझ में आने लगा है तो इसका स आधी और नानी के नुक्सों तक ही नहीं सिमित है आज हमारे पास ऐसे ऐसे सक्सियत आगये हैं कि उसको उभारने और तरासने के पिछे लगे हुए है आज सहनवाजी का मेहनत ये रन लाया है कि आई ना सिर्फ राची ना सिर्फ लोहर्दगा बरकि पूरे जहारखंड बि अधायों से अवाइड करने के लिए जो नुस्के होते हैं उसका परियोग करें आज के लिए बस इतना ही अगलें के में होगी फिर मुलागा तब तक के लिए पुरी टीम को दिजिए इजाज़त जोहार नमस्कार देखाना आप सभी ने हम तो बस इतना ही कहेंगे कि प्रा का अर्थ होता है वन सम्पदा द्वारा उत्पादित सभी समागरिया इसे दो भागों में बाटा गया है बड़े वनुत पाद और चोटे वनुत बात और और कुछ बताएंगे लेकिन इसे विस्तार से आपको दिखाते हैं बिना वनुत पाद प्रतेक्श उपभोग या व पनुतपात की कमी नहीं है। यहां के जंगल, अंगिनत औशद्य पौधे तथा जड़ी बूटियों से घीरे पड़े हैं। आज जब लोगों का विश्वास औशद्य पौधों और जड़ी बूटियों पर बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में इससे संबंदित रोज़गार के अवसर भी खुलते जा रहे हैं। इसके जीते जाकते उधारन हैं शेह नवास जिनोंने लोहरदक्ता में आयूरवेद आधारित औशद्य धाले खोला है। वो यहां सिर्फ जड़ी बूटियों से बीमारी का इलाज भरी नहीं करते बलकि लोगों को इसका प्रसिक्षन भी देते हैं। इससे वे ना सिर्फ अपने लिए बलकि औरों के लिए भी रोज़गार स्रीजित कर रहे हैं। इस से हॉल को हम लोग आर्टीटी हॉल बोलते हैं या ट्रेनिंग हॉल भी बोला जा सकता है। आर्टीटी का फूल फॉर्म होता है राउंदा टेबल ट्रेनिंग। चुके मेरे पास पिछले तीस वर्सों से ऐसे पैशेंट आते थे या ऐसे नीडी हेल्थ नीडी लोग आते थे जिनका हेल्थ अच्छा हो जाने के बाद उन्होंने बोला कि सर जड़ी बुटी का ट्रेनिंग संभव है। तब यह कॉंसेट लोगों के माधियम से मेरे बिरेन में आया और इस कॉंसेट को पूरा करने के लिए इस हॉल को बनाए हैं जिसमें सबसे पहले एक्सपर्ट के माधियम से र्टीटी करवाते हैं राउंड़ा टैवल ट्रेनिंग करवा करके फिर उसको जब वो और सीख जा अभी संडे संडे का शुरू किये हैं हम लोग संबत्ता एक महिना के बाद हम लोग सब्ता में दो दिन ट्रेनिंग देंगे चुकि इसमें जो ब्यवस्था बनाना पड़ता उस एक ट्रेनर होता है जो एक्सपर्ट है और हर तरह से वो परिपक हो चुका है अईरुवेद को ल जड़ी बूटियों को देखाएं बताएं और उस जड़ी बूटियों का परसिक्षण दे करके उसको फिल्ड में उतार करके लोगों का जो हेल्थ चैलेंजेस हैं उसको दूर करके अपना कुछ आड़निंग शुरू कर दे शेहनवास का ये औशधाल है आत्मा एजूकेश की दभी कुछली बच्चियों को जड़ी बूटियों का प्रसिक्षण दिया जाता है ताकि वे खुद के लिए रोजगार स्रेजित कर सके और ये टूटल चीज़ संचालित होता है एक ट्रस्ट हम लोग तियार किये हैं फात्मा एजूकेशन सोशल ट्रस्ट इसके अंतरग जो है शीप लड़कियों का एस्पेशल एजूकेशन दिया जाता है इसमें पांच से छे इस्टेट के बचियां यहां पास एजूकेशन पराप्त कर रहे हैं इंग्लिस मेडियम से पढ़ाई होती है और ततकाल अभी जो है यहां पास अठारा बचियां जो है एक्जाम दी ए उसमें बहुत सरा इसी बाचीया तियू ben जिसके माबाप नहीं हो इस बचीया को हम लोग रखे हैं जिसका खर्च यह हम लोग खुद कंपनी के थरूप भान करते हैं और एजुकेशन को अच्छा सह देने की कोसिद करते हैं साथ में Tischमane का काम है उसको भी हम लोग देखते हैं परबंधन में आपके मेरे जो है युकेशनल स्टाफ जो है 28 है और 35 स्टाफ जो है आपको मेडिकल डिपार्टमेंट में है जिसमें की आपको ड्राइवर ड्राइवर हुआ रिसेप्स हुआ और दवा बनाने वाले हुए और गाड हुए सब्सक्राइवर हुए और बाहर के स्टाफ है जिनको हम लोग को प्रश्टमें उपर में देते हैं रहने के लिए यहां बच्चियों के अलावा वैसे लोगों को भी प्रसिक्शन दिया जाता है जिनके पास कोई रोजगार नहीं है वे लोग यहां से जड़ी बूटियों क प्रसिक्शन लेकर बीमार व्यक्ति की सेवा में लग जाते हैं और खुद के लिए रोजगार भी खड़ा कर लेते हैं किसी साथी दोस्त के माध्यम से हम को यहाँ पता चला कि आप आयुरुबेद का टेनिंग दिया जाता है और भी अफकोस्ट हम यह एलगे देकें यहां का यह कोके अच्छा लगा और exercise यह जो डॉक्टर शर हैं हमारे जो उनका भी भी हैब उनको अच्छा लगा यह केंपस में रहने वाले सारे लोग हमको अच्छे लगे और यहां का जो विधिवे उस्ता है वो बिलकुल हमारे अनुकूल था कि हम पैसा लगा करका और अईयूरबीद के बारे में ट्रेनिंग ही ले सकते थे हमारे पास उतना एस्पेंस नहीं था तो हम देखे कि यह बहुत ही अच्छा है और पढ़िक करके और बिल्कुल विरोदगार हम बैठे हुए थे यहां पे हम आये हमको बहुत अच्छा लगा और हर एक सबता है यहां पे संडे करोज में ट्रेनिंग मिटिन जो होती है उसमें खास्तोर पर स्वास्त के संबंदित जड़ी बूटी के संबंदित और कौनसी बीमारी कैसे उत्पन होता है हाना किस कारण से लोग बीमारी से गरसित हो रही है तो उस कारण का निवारन यहां के जड़ी बूटियों में रखा गया और हमको काफी बेनिफ प्रवार वज़े क्या खाना है, शाम में क्या खाना है, यह सारी चीजों पर सुधार किये और बिलकुल फिट महसुस करते हैं, दूसरे को फिट हमारी बातों से जो एक दूसरे को सलाह देते हैं, उससे उसको काफी बेनिफिट हो रहा है। लोहर दग्गा इस्टित जारकंड और शाधाले में जड़ी बूटियों के निर्मान का भी काम होता है, निश्चित तोर पर इसके लिए भी आदवी की आउशकता होती है, यहां इसकारी से भी जुड़कर कई लोगों की बेरुजगारी दूर हुई है जैसा कि मैं जहां अभी खड़ा हूँ और आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे, यह जारकंड और सधाले का मैनुफेक्शरिंग यूनिट है, और यहां पर सुद्ध जारकंड की जड़ी बूटियों से दवाई बनाई जाती है, और यहां देख सकते हैं हर एक परकार की जड़ से उपत्तित सभी तरह की जड़ी बूटि बनाई जाती है, जैसा कि मैं जहां अभी खड़ा हूँ और आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे, यह जारकंड और सधाले का मैनुफेक्शरिंग यूनिट है, और यहां पर प्रकर्ति से उत्पत जितने भी तरह की जड की जाती है, और यह जो दवा बनने का परकरिया जो होता है, जहारकंड के प्रकर्ति से उत्पत जितनी भी तरह की जड़ी बूटिया, जैसे कि जिसमें अगर इस्तिमाल अगर करने की बात अगर की जाए, तो उसमें बहुत सारे पौधों के जड़ इस्तिमाल होते हैं, बह अपना जहारकंड प्रदेश वनुतपादों से भरा पड़ा है, यदि इनका सही इस्तिमाल किया जाए, तो ये लोगों के लिए रोजगार का एक अच्छा साधन बन सकता है, शहनवाज ने यही किया है, उन्होंने वनुतपादों का इस्तिमाल कर खुद के लिए तो रोज रोजगार खड़ा किया ही है, साथ ही साथ अन्य लोगों के लिए भी रोजगार के ने द्वार खुले हैं। लेकिन समय हो गया है आपसे विदा लेनी का, हमें देजे इजाजत ताकि अगले अंक में पुना हम आपसे यूही अच्छी अच्छी बाते करें और जारखन के विकास के बारे में आपको बताएं। तब तक के लिए नमस्कार चोहार। पिकास की ने गाता लिख रहा है जारखन। हमारा जारखन उभरता जारखन।